हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज एक जो है नोटिफिकेशन आया है हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से। तो यहाँ पे इन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी किया है, एडवर्टीज़मेंट जो है यहाँ पे जारी किया है। आप देख सकते हो एडवर्टीज़मेंट नंबर 19/2019। तो आज ही नोटिफिकेशन इन्होंने अपलोड किया है। तो इसमें कुछ वैकेंसीज़ के बारे में उन्होंने बताया है, जो वैकेंसीज इन्होंने भरनी है। तो चलिए देख लेते हैं और आप कहाँ से ये वैकेंसीज भर पाएंगे, कहाँ से आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म भरना है। तो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट से जो रहेगी W W W dot H P dot G O V dot in slash H P P S C. ठीक है दोस्तों, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। तो कहाँ पे ये वैकेंसी निकली हैं? ये निकली हैं हिमाचल प्रदेश फॉरेस्ट सर्विसेज यानी कि एच पी एफ एस। और ये वैकेंसी है assistant conservator of forest class 1 की ये वैकेंसी है in the department of forest. ठीक है दोस्तों, तो इसकी जो यहाँ पे लास्ट डेट है वो है 29/11/2019, 29 नवंबर 2019 इसकी लास्ट डेट है। ग्यारह बजकर उनासठ मिनट तक जो है आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद लिंक जो है डिसेबल कर दी जाएगी। तो लास्ट डेट आपको बता दी कहाँ से अप्लाई करना है। वेबसाइट्स यहाँ पे दी गई हैं, यहाँ से आप देख सकते हो। और कितनी वैकेंसीज हैं, क्या फ़ीस स्ट्रक्चर है, कितनी फ़ीस लगेगी आपकी, पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मैं बताऊंगा। तो चलिए देख लेते हैं आगे। आगे यहाँ पे देखें तो ये नोटिफिकेशन आपको मैं लिंक और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका। ठीक है, इसका जो लिंक है। हाँ, पोस्ट की बात करें कितनी पोस्ट हैं, Himachal name, name of the post आप देखेंगे तो हिमाचल प्रदेश forest services assistant conservator of forest class 1 gazetted. Number of post जो है इसमें 9 वैकेंसीज हैं, including backlog and anticipated vacancies. General के यहाँ पे 5 वैकेंसीज हैं, एसटी की 1, ओबीसी की 2 and general ex service man of HP की 1 वैकेंसी है। ठीक है दोस्तों, और एज लिमिट यहाँ पे 35 साल के नीचे नीचे जो है अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे लिखा है 35 इयर्स एंड बिलो। ठीक है, और पे स्केल जो है इसका 15,600 से 39,100 यहाँ पे रहेगा, प्लस 5,400 इसका ग्रेड पे साथ में होगा। ठीक है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो candidate must possess bachelor degree और इक्विवेलेंट इन साइंस और engineering from any recognised university with at least one of the following subject. आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए इन साइंस में, ठीक है, या तो इंजीनियरिंग की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आपने की हुई हो, इनमें से किसी एक सब्जेक्ट में, ठीक है दोस्तों। तो आप देखते हैं एग्रीकल्चर है, botany, chemistry, computer science, science, engineering, agriculture, chemical, civil, computer, electrical, electronics, mechanical, environmental science, forestry, geology, horticulture, mathematics, physics, statistics, veterinary science, zoology, ठीक है। या तो ये आपके पास होना चाहिए ऑनर सर्टिफिकेट होल्डर्स। तो आपने किसी एक भी सब्जेक्ट में अगर आपके पास बैचलर डिग्री है, ठीक है, तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। और आगे बात करें फिजिकल स्टैंडर्ड की, तो हाइट एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, चेस्ट आप देख सकते हो, कैपेसिटी ऑफ वॉक कितनी कितनी होनी चाहिए, 25 किलोमीटर्स इन 4 आवर, यानी कि 4 घंटे में 25 किलोमीटर कैपेसिटी आपकी होनी चाहिए चलने की। फीमेल के लिए हाइट रहेगी 150 सेंटीमीटर और चेस्ट है ये देख सकते हो आप, और कैपेसिटी टू वॉक जो है सिक्सटीन किलोमीटर्स इन 4 आवर्स, ठीक है, 4 घंटे में आपको कैपेसिटी होनी चाहिए 16 किलोमीटर्स की, ठीक है। और जो शेड्यूल्ड ट्राइब जो हैं उनके लिए ये देख सकते हो आप, मिनिमम हाइट उनके लिए कुछ अलग यहाँ पे रखी होती है, जैसे कि गोरखाज, असमीज, मेघालय, लद्दाखीज, सिक्किमीज, ठीक है, इनके लिए अलग होती है, देख लीजिए यहाँ पे। और आगे बात करें स्क्रीनिंग टेस्ट की क्या क्या आएगा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बता बता दी गई है, क्या क्या आपके एग्ज़ाम में आएगा, सिलेबस क्या रहेगा, तो पूरी इन्फो यहाँ पे दी गई है। और यहाँ पे और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है, there will be negative mark marking for incorrect answer, तो 0.33 इसकी मार्क्स आपके कटेंगे रॉन्ग आंसर के, ठीक है। और आगे बात करें तो सिलेबस है ये देख लीजिए आप, 5 पेपर्स, 5 पेपर यहाँ पे बताए गए हैं। और आगे यहाँ पे how to apply, कैसे अप्लाई करना है वो वेबसाइट मैंने आपको बता दी, वहाँ से आपने अप्लाई करना है। एग्जामिनेशन फ़ीस की बात करें तो फ़ीस जो है जनरल कैटेगरी के लिए आपकी लगेगी चार सौ रुपये, ठीक है। और बाकी यहाँ पे देख सकते हो इंक्लूडिंग जनरली फिजिकली डिसेबल्ड, उनके लिए सभी के लिए जो है यहाँ पे चार सौ रुपये फ़ीस लगेगी। बाकी बात करें S C of H P, S T of H P, O B C of H P, B P L of H P, E W S B P L including S C, S T, O B C, ex serviceman of H P, इन सभी के लिए आपकी फ़ीस लगेगी सौ रुपये, ठीक है दोस्तों। आपकी फ़ीस ओ बी सी जो रिजर्व कैटेगरीज होती हैं उनके लिए फ़ीस सौ रुपये है, आप देख सकते हो यहाँ पे। और ex serviceman of HP, ex serviceman who are relieved from defence service after completion of normal tenure, blind visually impaired of HP, उनके लिए कोई फीस नहीं, वो फ्री में ये फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, मोड ऑफ पेमेंट आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। ठीक है, और ज़्यादा जानकारी के लिए आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हो अगर आपको किसी तरह की कोई क्वेरीज हैं, कुछ पता नहीं चल रहा तो ये आपको बता देंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये थी कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट। आज ही ये नोटिफिकेशन आया है तो आप इनकी वेबसाइट के ऊपर भी ये चेक कर सकते हो और इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना और अच्छे से पढ़ लेना। ठीक है दोस्तों, तो ये थी आज की इंपॉर्टेंट अपडेट। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.